बताइए क्या कोर्ट ने कहा, आप लोगों की ओर से आर्ग्यूमेंट क्या कहा, राहुल गांधी के वकील ने?
आज जो है वो उनकी बेल एप्लीकेशन थी। आज राहुल जी की बेल एप्लीकेशन और सेंटेंसिंग जो है उसको स्टे की एप्लीकेशन थी और कन्विक्शन स्टे की एप्लीकेशन भी थी। कोर्ट ने आ, हमारी सुनवाई से एप्लीकेशन जो बेल एप्लीकेशन है वो मंजूर की है। फिफ्टीन थाउजेंड के उनके बेल मंजूर किए हैं और जो सेंटेंसिंग है उसको स्टे किया है। उनकी जो कन्विक्शन की जो एप्लीकेशन है स्टे के लिए उसको थर्टीन डेट को पोस्ट किया है और थर्टीन को उसकी सुनवाई होगी। थर्टीन तारीख को राहुल गांधी जी को हाजिर रखने की मनाही की है कि वो नहीं आएंगे तो चलेगा।
सर तीन मई को क्या होगा फिर कोर्ट के अंदर?
तीन मई अभी कुछ नहीं, तीन महीने तो रेगुलर जो अपील है उसकी तारीख है, लेकिन I am not sure कि उन्होंने तीन मई का तारीख दिया है। अभी फिलहाल नेक्स्ट थर्टीन को काम कार्यवाही होगी।
सर थर्टीन को क्या होगा, क्या आर्ग्यूमेंट होगी, कोर्ट किसे किसे नोटिस इश्यू करेगा?
थर्टीन को जो कन्विक्शन का स्टे है, जिनकी वजह से उनका सपाजत कैंसिल हुआ है, तो कन्विक्शन की जो स्टे की एप्लीकेशन है वो थर्टीन को चलेगी। और उसके पहले यानी शायद दस तारीख के आसपास कोर्ट ने कहा है कि जो फरियादी है उनकी तरफ से जवाब रख दिया, दिया जाए तो हमको भी प्रिपरेशन में थोड़ी आसानी रहेगी और थर्टीन को दोनों पार्टी की सुनवाई होगी।
सर लेकिन जिस तरीके से कानूनी प्रक्रिया काफी लंबी चलती है, तो वैसे में आपकी ओर से कोई कुछ खास कहा गया है कोर्ट को कि जल्दी से जल्दी इसकी प्रक्रिया खत्म की?
कोई कोई डिस्क्वालिफिकेशन का उनका जो मामला है, इसलिए ही हमने कहा कि डिस्क्वालिफिकेशन का जो मामला है इसीलिए जो कन्विक्शन की जो स्टे एप्लीकेशन है वो ज़रूरी है और इसीलिए उसको रखवाया है और थर्टीन को वो रहेगा। उसके बाद उसके ऊपर जो सुनवाई होगी और जो फैसला होगा उसके बाद उनके सभासद का जो है वो निर्णय होगा।
लोअर कोर्ट ने जो कन्विक्शन का ऑर्डर दिया है वो ऑर्डर district court ने स्टे कर दिया है और उनका जो बेल है ग्रांट कर दिया है और जो गवर्नमेंट प्लीडर है उनको जो नोटिस निकाला हो, निकालना होता है वो 13 अप्रैल का नोटिस निकाला है। अभी अगली अगली जो सुनवाई होगी वो तेरह तारीख को होगी।
तेरह अप्रैल को होगी या तीन मई को?
तेरह अप्रैल को तेरह अप्रैल को होगी।
तेरह अप्रैल को जमानत पे सुनवाई होगी।
नहीं, जमानत तो स्टे मिल गया है। अभी लोअर कोर्ट ने जो ऑर्डर मिल गया है, लोअर कोर्ट ने जो ऑर्डर दिया है वो सही दिया है गलत दिया है उसकी अब सुनवाई होगी district court में।
यानी रेगुलर बेल मिल चुकी। अच्छा, फिलहाल के लिए स्टे है, तो क्या राहुल गांधी को अपनी सद-, संसदीय सदस्यता वापस मिल सकती है या इसको लेकर अभी कुछ नहीं कह सकते?
अभी ऐसे तो लोअर कोर्ट ने जब सजा सुनाई थी वही दिन स्टे मिल गया था ऑर्डर में, तो संसद सभ्य तो जाना ही नहीं चाहिए। फिर भी क्या हुआ है वो हमारी लीगल टीम आगे बत, बताएंगे। ऐसे ऑर्डर स्टे ही है पहले से ही।